हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे ही होंगे। मैं Monika, Monika's home kitchen and vlogs में आपका स्वागत करती हूँ। तो ये देखिए, मैं आ गई हूँ किचन में और मैं बना रही हूँ। पहले मैंने मक्खन बनाऊँगी, मक्खन से फिर घी बनाऊँगी और उसके बाद आपको बहुत टेस्टी से लड्डू बना के दिखाऊँगी, जो कि सर्दियों में अक्सर हमारे यहाँ बनाए जाते हैं। तो ये मैंने अपनी जो मलाई रखी थी ना, इसमें अपना दही डाल के जब जामन डाल के रख देते हैं तो मैंने इसको मिक्सी में चलाया क्योंकि मेरे पास ब्लेंडर नहीं है तो मैं इसको चला रही थी। तो ये देखिए, मैंने इसको ग्राइंड कर लिया। ग्राइंड क्या मतलब एक से दो बार ही थोड़ा धीरे धीरे पल्स पल्स मोड पे इसको चलाना होता है, इसको ईजीली इससे मक्खन निकल आता है। अगर आप बोलोगे तो मैं डिटेल में इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये देखिए कितना मक्खन निकल चुका है। चलिए मैं इसको कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ, क्योंकि इसको घी बनाने के लिए ट्रांसफ़र करना पड़ेगा ना। मैं दिखा रही थी इससे छाछ भी बना है। ये देखिए बहुत अच्छा छाछ बनकर तैयार होता है। और मैं मलाई ना स्पेशली स्टोर करती हूँ फ्रीज़र में, फ्रिज में नहीं करती हूँ। तो ये देखिए मैंने घी इस पर बॉयल होने रख दिया था, थोड़ा देर ये पक भी चुका है। थोड़ा देर पकते पकते जो ऊपर बबल्स आए हुए ना वाइट वाइट से, तो ये सब ख़त्म हो जाएँगे। उसके बाद ये अच्छे से घी बनकर रेडी हो जाएगा। ये देखिए इसको कुछ टाइम हो गया पकते और घी हमारा बनकर रेडी हो गया। चलिए इसको ठंडा करने के लिए रख देते हैं। और मैं एक डब्बा निकालने लगी थी इसका घी वाला, अभी मेरा घी ये ख़त्म हो गया था। तो हम इसके ओरिजिनल घी से, मतलब जो हमने पहले मलाई बनाई, मलाई से मक्खन बनाया और अभी घी बनाकर रेडी किया है ना, तो इसी से हम बहुत टेस्टी से लड्डू बनाएँगे। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़, मेरे व्लॉग्स, मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती है, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, प्लीज़ प्लीज़ गाइज़। तो ये देखिए देखिए कितना ये घी निकल चुका है, करीब ये 500 ग्राम घी होगा। तो ये देखिए गाइस, और ये देखिए कितने टेस्टी लड्डू बने हैं ना, दिखने में देखिए कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं। ये ड्राई फ्रूट्स गोंद वाले लड्डू, ड्राई फ्रूट्स वाले लड्डू, आप जो भी चाहें इसको बोल सकते हैं। तो बहुत टेस्टी लड्डू बने हैं। तो चलिए गाइस इनको हम बनाना शुरू करते हैं। मैं दिखा रही थी पहले इनको कि एक बार आपको दिखा देती हूँ कि कैसे मैंने ये लड्डू बनाए हैं। तो चलिए इसकी सारी रेसिपी हम देख लेते हैं। तो ये देखिए हमें किस किन चीज़ों की आवश्यकता होगी इनको बनाने के लिए। ये देखिए ये मैंने ले लिए हैं बादाम, मेन इंग्रेडिएंट्स घी जो इसका मेन पार्ट है वो, और सनफ्लावर सीड, गोंद, ये सब मैंने इसमें ले लिया है। तो ये देखिए मैंने इसमें घी डाल दिया कढ़ाई में। थोड़ा थोड़ा करके घी ऐड करेंगे, अगर एक एक ही साथ सारा घी ऐड कर देंगे ना तो काला हो जाएगा घी, फिर जल जाएगा। और बहुत धीमी आंच पे इनको भूनना है। तो ये देखिए मैंने सौ ग्राम बादाम जो है इसमें ले लिए हैं और इनको हल्के हाथों से चलाते हुए भून लेना है, क्योंकि बादाम थोड़ा सा टाइम लेते हैं, एक से दो मिनट ले लेते हैं भूनने में। इनको जलाना जलाना बिल्कुल भी नहीं है गाइस, बस इनको हल्का सा फ्राई करना है, जिससे कि सौंधी सौंधी सी इसमें खुशबू आने लगे। इसका पकने का यही तरीका ये ना, हल्के से क्रैक हो जाते हैं, ऊपर से छिलका सा इनका अलग हो जाता है, तो तुम समझो कि बादाम हमारे भुन चुके हैं। तो बादाम हमने भून लिए हैं और इनको हमने एक प्लेट में निकाल लिया है। अब देखिए हम इसमें अपना सौ ग्राम मैंने काजू लिया है, तो सौ ग्राम हम काजू भी इसमें ऐड कर देंगे। और इसको भी हम, क्योंकि काजू ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं तो गिरते डालते ही इसमें तुरंत ही भुन जाते हैं, हल्का सा रेड हो जाए बस इनको तभी निकाल लेना है, वरना ये फिर कड़वापन ले लेते हैं। अगर इनको ज़्यादा हम फ्राई कर देते तो कड़वापन ले लेते हैं। देखिए हल्के से ये भी भुन चुके हैं। तो वापस से मैंने वही कढ़ाई ली है और जो मैंने सनफ्लावर सीड्स और पंपकिन सीड लेके रखे ना सौ ग्राम, ये भी हम इसमें डाल देंगे। और इन्हें भी हमें ज़्यादा नहीं, हल्का सा इनका कच्चापन दूर हो जाए, बस हल्का सा ही, वही एक से दो सेकंड ही इनको हमें भूनना है। ये भी देखिए एक दो सेकंड भून चुके हैं, इनको भी हम प्लेट में निकालते जाएंगे और साइड में रखते जाएंगे। तो ये देखिए गाइस, ये भी हमारे भुन चुके हैं और अभी इनको भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं। और उसके बाद हमने जो गोंद और कनी जो ली है ना, तो उसको हम इसमें फ्राई करेंगे। देखिए गाइस, मैंने इसीलिए सारा घी पहले नहीं लिया था, सारा घी लेते तो वो जल जाता। देखिए थोड़ा थोड़ा घी करके जितने की हमें इसमें ज़रूरत लगती जाएगी उतना हम इसमें ऐड करते जाएंगे। तो ये देखिए वापस से मैंने इसमें एक चम्मच फिर से घी ऐड किया। आप चाहो इसमें कितना ही घी ऐड कर सकते, सर्दियों में घी वगैरह खाते ही ये देखिए मैंने गोंद लिया है, इसको इंग्लिश में एडिबल गम भी बोलते हैं। ये देखिए गाइस, इसको बहुत पेशेंस के साथ, बहुत धैर्य के साथ इसको हमें भूनना है, धीरे धीरे हाथों से, बहुत धीमी आंच पर। अगर हम इसे तेज़ आंच पर भूनेंगे ना तो ये जल जाएगा और एकदम चिपचिपा टाइप का दांत के नीचे जब आता है ना तो फिर ऐसे दांतों में चिपक जाता है। तो इसीलिए इसको बहुत धैर्य के साथ इसे भूनना है। जैसे जैसे ये भुनता जाएगा वैसे वैसे पॉपकॉर्न की तरह फूलता जाएगा। ये देखिए गाइस बिल्कुल, और ये ना जितना भी घी हमने डाला था सारा ही अंदर सोख लेगा गोंद, इसीलिए मैंने ज़्यादा घी ऐड नहीं किया, वरना फिर ज़्यादा घी घी हो जाता। हमें जितने की ज़रूरत पड़ती रहेगी उतना ही हम उसमें ऐड करते जाएंगे। ये देखिए हमारा गोंद भी फ्राई हो चुका है, इसको भी हम साइड में निकाल लेते हैं। और उसके बाद फिर हम इसमें अपनी जो कनी भुनी थी ना, आप शायद नहीं जानते होंगे, कनी हमारे इधर UP Baghpat district, UP district, UP में बागपत डिस्ट्रिक्ट की साइड, बागपत मुजफ्फरनगर की साइड है, सब लोग जब डिलीवरी वगैरह होती है ना लेडीज़ की, तो सभी लोगों को ये खिलाया जाता है। ये बैक पेन के लिए, अपने बोन्स के लिए बहुत अच्छा होता है। ये देखिए गाइस, मैंने इसमें ये भी डाल दिया। ये भी कुछ कुछ गोंद के टाइप का ही होता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है भूनने में।
ये देखिए, इसको भी हम धीरे धीरे करके भूनते जाएँगे। इसको भी थोड़ा सा समय लगता है, जैसे ये भूनती जाएगी वैसे वैसे ये फूलती जाएगी। ये भी गोंद के जैसा ही फूलती जाएगी, लेकिन गोंद थोड़ा सा चिपचिपा टाइप का होता है, इसमें वैसा नहीं होता है और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक बार इस तरीके से आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जो अपने बागपत डिस्ट्रिक्ट से है ना, बागपत मुजफ्फरनगर मेरठ साइड से है, वो लोग जानते होंगे। तो ये देखिए, हम इन लड्डुओं को बना रहे हैं मक्के के आटे से। तो मैंने ये करीब आधा कप आटा लिया है मक्के का। मैंने इसमें कोई बेसन ऐड नहीं किया है। इसी में ये ट्विस्ट है कि बहुत टेस्टी ये लड्डू बनकर रेडी होते हैं। तो मक्के का आटा थोड़ा सा मोटा होता है तो इसको भुनते हुए देखिए थोड़ा टाइम हो चुका है, तो ये ना घी से अलग हो गया। अभी मैंने इसमें एक कप गेहूँ का आटा मिक्स किया है। इसको भी हम धीरे धीरे मिक्स करके इसको भूनते जाएँगे। इसको मीडियम फ्लेम पर धीरे धीरे भूनना है, धीमी आंच पर भूनना है। अगर हम तेज़ आंच पर भूनेंगे तो वही फिर ये जल जाएगा, कड़वापन ले लेगा और टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा लड्डुओं का। तो पेशेंस के साथ भूनना है। पहले आपको लगेगा कि इसमें घी कम है इस तरीके से, लेकिन जैसे जैसे ये भुनते जाएगा गाइस, वैसे ही ये इससे घी अलग होते जाएगा, सेपरेट हो जाएगा घी। देखिए थोड़ा टाइम इसको भुनते हो गया ना तो देखिए कैसा हो गया। पहले बिल्कुल सूखा था तो इसको चलाने में भी मतलब आसानी नहीं हो रही थी, चलाना आसान नहीं था, लेकिन जैसे जैसे हम इसको भूनते जाएंगे वैसे वैसे ये अपना घी अलग करते जाएगा। अगर आपको लगे कि इसमें घी कम है तो आप घी इसमें थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। मुझे लगा इसमें कम तो मैंने थोड़ा सा और ऐड किया। देखिए घी हमारा ये भुन चुका है, इससे बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो चलिए इसको साइड में रख देते हैं। देखिए ये मैंने सब चीज़ें अपनी ठंडी होने के लिए रख दी थी भून कर, इन्हें कुछ टाइम हो चुका है ठंडा होते हुए। तो चलिए अभी इनको हम थोड़ा सा पाउडर फॉर्म में ले आते हैं। तो एक ग्लास या कटोरी की हेल्प से, उसके जो होते हैं उसकी हेल्प से भी आप इसको तोड़ सकते हो। ये मेरे पास ओखली का ये रखी हुई है, ओखली से तो हल्का हल्का हाथों से इसको तोड़ लेंगे। अगर मिक्सी में हम इसको ग्राइंड करेंगे ना गाइस, तो ये ना पूरा पाउडर बन जाएगा इसका। तो पाउडर हमें इसका नहीं चाहिए, थोड़ा सा क्रंच रहना चाहिए। जो हमने चीज़ें इसमें ऐड की हैं लड्डुओं में हम ऐड करेंगे ना तो उसका क्रंच इसमें बने रहना चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से करके मैंने सारा ही ये गोंद और ये कनी ऐसे तोड़ लिया है और इसको अपना साइड में कर देते हैं। तो चलिए पहले हम बादाम हल्का सा ग्राइंड करें, कोर्सली इसको ग्राइंड करना है, मतलब दरदरा, इसको पूरा पाउडर नहीं बनाना। तो पल्स मोड पर पीसिएगा तो ये हो जाएगा। थोड़ा एक सेकंड पीसिए, फिर रुकिए, फिर पीसिए, फिर रुकिए। देखिए थोड़ा दरदरा टाइप का कर लिया है ना। लड्डुओं में जो क्रंच बना रहेगा ना ड्राई फ्रूट्स का, तो खाने में बहुत टेस्टी लगता है, दिखने में भी अच्छे लगते हैं। तो देखिए मैंने सारी चीज़ें ग्राइंड कर कर एक प्लेट में निकाल ली हैं और ये परात ले लिए। मैंने थोड़े से सीड छोड़ दिए थे जिससे कि लड्डू में से दिखें तो अच्छे लगेंगे दिखने में भी। तो ये हम इसमें सारा ही ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और प्लीज़ गाइज मेरी रेसिपीज़, मेरी वीडियोज़ आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और ये देखिए गाइज मैंने सारा ही इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है और जो आटा हमने भून के रखा था ना वो भी इसमें हम ट्रांसफ़र कर लेंगे।
अगर आपको घी इसमें इस स्टेज पर कम लगे तो थोड़ा घी इसमें और ऐड कर सकते हैं। मैंने जितने लड्डू बनाए टोटल इसमें 500 ग्राम घी मेरा लग गया है। तो ये देखिए सारा ही आटा हम इसमें मिक्स करते जाइएंगे। सर्दियों में खाने के ही मज़े हैं गाइस, खाते रहिए अच्छे से, एकदम अच्छा रहता है सर्दियों में खाते। और ये सब चीज़ें ना हमारी हेल्थ के लिए अच्छी होती है, फ़ायदा करती हैं बहुत ज़्यादा। ये किसी भी एज के लोग खा सकते हैं, बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग, सब यंग जनरेशन सब लोग इसको खा सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। और ये दूध के साथ एक देने बच्चों को भी, बड़ों को भी, सबको एक एक लड्डू खाना चाहिए। तो ये देखिए, अगर हम वज़न में करें तो ये शुगर पाउडर है, हम आप शुगर पाउडर भी ले सकते हैं। मैंने ये देसी खांड लिया है, हमारे इधर इसको देसी खांड बोलते हैं। और ये चीनी के अकॉर्डिंग ज़्यादा हेल्दी होती है, हेल्दी वर्जन में आता है। जो अपने इधर यूपी डिस्ट्रिक्ट, यूपी से है ना, सॉरी ये यू जो लोग बागपत डिस्ट्रिक्ट से है ना, तो वो लोग इसको जानते हैं। बागपत मुजफ्फरनगर की साइड अपने इधर इसके कोल्हू होते हैं, जैसे ये भी चीनी से ही बनती है, बट ये गुड़ के जैसा इसका कुछ कुछ प्रोसेस होता है। मुझे घी कम लग रहा था तो मैंने इसमें थोड़ा सा घी और ऐड किया। और यहाँ पर मेरे हस्बैंड मेरी हेल्प कर रहे हैं थोड़ी, क्योंकि किचन में ये बनाना पॉसिबल नहीं हो रहा था। तो ये देखिए, ये मैंने ना ड्राई जिंजर पाउडर, इसको सौंठ बोलते हैं, सौंठ पाउडर, ये वो है, मैंने इसमें वो भी थोड़ा सा ऐड किया है, क्योंकि किचन में खड़े खड़े मैं काफ़ी टाइम से काम कर रहे थे ना, तो पूरा पैर दर्द करने लगे, तो फिर मैं इसको बैठ के अपना बनाने लगी। तो ये देखिए, ये देखिएगा आज कितने अच्छे लड्डू बनकर रेडी हुए हैं ना। आप जैसे जैसे मैं बता रही हूँ, सबका लड्डू बनाने का अपना अपना तरीका है। ये मेरा तरीका, मैंने अपना तरीका आपके साथ शेयर किया है, लेकिन आप इस तरीके से बनाइएगा ना तो एकदम परफेक्ट लड्डू आपके बनकर रेडी हो जाएंगे। इस मेज़रमेंट से आप बनाइएगा। ये देखिएगा, तो सारे ही लड्डू हम ऐसे बनाकर तैयार कर लेते हैं। बहुत लोग दोनों हाथों से इसको बनाकर रेडी कर लेते हैं, लेकिन मैं नहीं कर पाती हूँ, मुझे दोनों हाथों की हेल्प लेनी ही पड़ती है। और ये देखिएगा, इसको ना ज़्यादा ठंडा हमें करके मतलब लड्डू नहीं बनाने, आटा थोड़ा गर्म रहना चाहिए तभी इसके लड्डू बन पाएगा। ठंडा हो जाएगा तो इसके लड्डू नहीं बन पाएंगे, क्योंकि आटा इतना गर्म होना चाहिए जिससे कि हम हाथों से छू पाएँ। इतना भी गर्म नहीं कि हाथों से ना छू पाए, इतना वो गर्म होना चाहिए जिससे कि हम उसको छू पाए। तो अच्छे से सारे सामान मिक्स करते जाएंगे धीरे धीरे और लड्डू बनाते जाएंगे, बहुत टेस्टी लड्डू आपके बनेंगे। ये जॉइंट्स पेन के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं, सर्दियों में सबको खाने चाहिए ये लड्डू। ये देखिए गाइस, मैं सारे ही लड्डू ऐसे बनाकर तैयार कर लूँगी। देखिए मैं आपको पास से दिखा रही थी कि कैसे हमारे लड्डू बने हैं। ये देखिए गाइस, मैंने सारे ही लड्डू ऐसे बनाकर तैयार कर लिए। और please guys, Monika's homekitchen and vlogs को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताएं। देखिए, thanks.